इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Restonorm 50 injection is used in the treatment of schizophrenia, यानी कि a mental disorder that can result in hallucinations or delusions and also adversely affects a person's ability to think and behave, and mania. Restonorm 50 injection is given under the supervision of a healthcare professional. हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है। हालांकि यदि आपको न्यूरोलेप्टिक मैलिग्नेंट सिंड्रोम यानी कि एनएमएस, जिसे बुखार, मांसपेशी में अकड़न और बदली हुई कॉन्शियसनेस द्वारा पहचाना जाता है, का अनुभव हो तो इस दवा को तुरंत बंद कर दें। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में ऊपरी श्वसन पथ के संक्रमण, अनिद्रा, डिप्रेशन, चिंता, पार्किंसनिज्म और सिर दर्द शामिल हैं। शुरुआत में जब आप पोजीशन बदलते हैं तो यह दवा ब्लड प्रेशर में अचानक कमी ला सकती है, इसलिए अगर आप बैठे या लेटे रहे हैं तो धीरे धीरे उठना बेहतर होता है। इससे चक्कर आने और नींद आने की समस्या भी होती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव न करें या कुछ भी ऐसा न करें जिसमें दिमाग को एकाग्र रखने की आवश्यकता हो। अगर आप इस दवा का उपयोग कर रहे हैं तो आपको सावधानी बरतनी चाहिए क्योंकि इससे डायबिटीज विकसित होने का खतरा बढ़ सकता है, इसलिए ग्लूकोज की नियमित रूप से निगरानी करना बेहतर होता है। इस दवा का सेवन करते समय अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।